कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने अपने ही पार्टी के नेता व ऊर्जा मंत्री नितिन राउत के एक साथी के खिलाफ मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को एक शिकायती पत्र लिखा है। इस पत्र में पटोले ने नागपुर खनिज विकास महामंडल के टेंडर में नियमों के पालन न करने का आरोप लगाया है। उन्होंने निविदा प्रक्रिया में अनियमितताओं के लिए राज्य की बिजली उत्पादन कंपनी महाजेंको को घसीटा है। पटोले ने अपने पत्र में मुख्यमंत्री ठाकरे और उद्योग मंत्री सुभाष देसाई से रुखमाई इंफ्रास्ट्रक्चर प्राइवेट को दिए कार्य के आदेश को स्थगित करने का अनुरोध किया है। साथ ही जनहित में टेंडर प्रक्रिया की जांच की मांग की है। कोयले की आपूर्ति और धुलाई का काम रुखमाई इंफ्रास्ट्रक्चर प्राइवेट लिमिटेड को आउटसोर्स किया गया है। पटोले ने अपने आरोप में रुखमाई इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी के खिलाफ कई सबूत होने का दावा किया है। उनके मुताबिक इस कंपनी के पास कोई नेटवर्थ नहीं है और ना ही उनका कोई टर्नओवर है। कंपनी के पास सुरक्षा मंजूरी भी नहीं है। कंपनी को कोयले की धुलाई का कोई अनुभव नहीं है। जिस कंपनी के साथ रुखमाई ने जॉइंट वेंचर किया है, वह कंपनी ब्लैक लिस्टेड है। पटोले का आरोप है कि इस कंपनी को टेंडर देते समय नियमों व शर्तों को पूरा नहीं किया गया है। इस फैसले से महाजेंको को समय पर कोयले की आपूर्ति नहीं हो सकेगी और बिजली उत्पादन प्रभावित होगा। पटोले ने सीएम ठाकरे से कहा कि ऐसे में इस टेंडर को स्थगित कर जनहित में इसकी जांच कराई जानी चाहिए। पत्र में पटोले ने कहा कि रुखमाई इंफ्रा का मालिकाना हक संजय हरदवानी के पास है। खास बात यह है कि उन्होंने यह पत्र सरकार के कुछ संबंधित सचिवों के अलावा मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और खनिज निगम के अध्यक्ष सुभाष देसाई को लिखा है। लेकिन जिस खाते के लिए यह सारी टेंडर प्रक्रिया ली गई है, यानी ऊर्जा विभाग के मंत्री नितिन राउत, जो कांग्रेस पार्टी के मंत्री हैं, के पास पत्र की प्रति नहीं भेजी है। नितिन राउत के ऊर्जा विभाग के लिए यह टेंडर जारी किया गया था और संजय हरदवानी को दिया गया। जानकारों का कहना है कि हरदवानी ऊर्जा मंत्री नितिन राउत के करीबी दोस्त हैं, इसलिए महाजेंको और संजय हरदवानी को निशाना बनाते हुए पटोले ने राउत पर निशाना साधा है। DRV NEWS के लिए राहुल पांडे की रिपोर्ट।